हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है YRS Class में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम सामाजिक विज्ञान का जो सबसे पहला पाठ है भूगोल में संसाधन एवं विकास, आज इसका हम जो है प्रश्न उत्तर आपको बताएंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपकी किताब में जो सारे प्रश्न दिए हैं उन सभी का उत्तर आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोग जो क्या करिएगा, किताब खोल लीजिए और जो है एक कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए। जो जो मैं आंसर बता रहा हूँ, उत्तर जो बता रहा हूँ प्रश्न का, उसको आप लिखते चलिए और उसको याद करना शुरू कर दीजिए। आइए देखते हैं प्रश्न, प्रश्न के उत्तर। तो स्टूडेंट, सबसे पहला प्रश्न है बहुविकल्पी प्रश्न। आइए बहुविकल्पी प्रश्न पहले हल करते हैं। पहला प्रश्न है कि लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन दिया है नवीकरण योग्य, दूसरा है प्रवाह, तीसरा है जैव और चौथा है अनवीकरण योग्य। तो इसका जो सही उत्तर है वो है चौथा, अनवीकरण योग्य। इसका जो है आप लोग निशान लगा लीजिएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न दिया गया है, ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है पुनः मूर्ति योग्य, दूसरा अजैव, तीसरा दिया है मानवकृत और चौथा दिया है अचक्रीय। तो इसका जो सही उत्तर है वो पहला है पुनः पूर्ति योग्य। तीसरा प्रश्न दिया है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है। पहला है गहन खेती, दूसरा है अधिक सिंचाई, तीसरा है वनोन्मूलन और चौथा है अति पशुचारण। तो इसका जो सही उत्तर है वो है दूसरा, अधिक सिंचाई। चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रांत में सीढ़ीदार ब्रैकेट में सोपानी खेती की जाती है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, पंजाब, उत्तर प्रदेश के मैदान, तीसरा दिया है हरियाणा और चौथा दिया है उत्तराखंड। तो इसका जो सही उत्तर है वो है उत्तराखंड, चौथा। पांचवा प्रश्न है कि इनमें से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, जम्मू और कश्मीर, दूसरा दिया है राजस्थान, तीसरा दिया है गुजरात और चौथा दिया है झारखंड। तो इसका जो सही उत्तर है वो है तीसरा, गुजरात। गुजरात में क्या होता है, काली मिट्टी पाया जाता है। अब देख लेते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि दो दो नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में। यहाँ पे पहला प्रश्न है कि तीन राज्यों के नाम बताइए जहां काली मृदा पाई जाती है, इस पर मुख्य रूप से कौन सी फक-, फसल उगाई जाती है। यह प्रश्न इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि किन्हीं दो राज्यों के नाम बताइए जहां काली मिट्टी पाई जाती है, इस मिट्टी पर मुख्य रूप से कौन सी फसल उगाई जाती है। चाहे ये पूछे चाहे इस तरह से पूछे, आपको यही उत्तर लिखना है। उत्तर लिखना है कि काली मृदा महाराष्ट्र, ब्रैकेट में आपको लिखना है सौराष्ट्र व मालवा, मध्य प्रदेश और गुजरात में पाई जाती है।
इस मृदा में कपास की खेती की जाती है, इसलिए इसको काली कपास मृदा भी कहा जाता है। इस तरह से हमारा उत्तर कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? इस प्रकार की मृदा की तीन मुख्य विशेषताएं क्या है? तो इसका उत्तर आपको इस तरह से लिखना है, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर जलोढ़ मृदा पाई जाती है। पूर्वी तट की और महानदी कृष्णा, गोदावरी एवं कावेरी नदी डेल्टाओं का निर्माण करती है। जलोढ़ मृदा की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। तो नंबर एक आपको यहाँ पे लिखना है, यह मृदा नदियों द्वारा लगाए गए निक्षेपों द्वारा निर्मित होती है। नंबर दो लिखना है, यह मृदा उत्तरी मैदान में पाई जाती है। तीसरा, यह बहुत ही उपजाऊ होती है। चौथा, इस मृदा में पोटास, फास्फोरस तथा चूना पोषक तत्व पाए जाते हैं। उसके बाद पांचवा आपको जलोढ़ मृदा दो प्रकार की होती है, खादर और बांगर। तो स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो है पांच जो है विशेषता बताया गया है, लेकिन आप लोग एग्जाम में अगर आ जाए यह प्रश्न तो आपको दो या तीन ही विशेषता लिखना, बस पांच मत लिखना। तीसरा प्रश्न है, पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए क्या कदम उठाने चाहिए? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये 2020 की परीक्षा में पूछा गया है, तो इसको जरूर याद करिएगा। उत्तर है, उत्तर आपको लिखना है कि पहाड़ी अथवा पर्वतीय क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए निम्नलिखित कदम उठाए जा सकते हैं। नंबर एक लिखना है, समोच्च कृषि को अपनाकर। नंबर दो, सोपानिक कृषि को बढ़ावा देकर। नंबर तीन, सीढ़ीदार कृषि की पद्धति का प्रचलन। नंबर चार, फसलों की पट्टियों में उगाकर। तो ये हमारा जो है कंप्लीट हो जाएगा उत्तर। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो इसमें अगला प्रश्न है कि जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं, कुछ उदाहरण दीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 2020 की परीक्षा में पूछा गया है। तो आपको उत्तर लिखना है कि जैव संसाधन, ये हेडिंग हो जाएगा, हेडिंग काली पेन से हेडिंग डालना है, उसके बाद आपको नीली पेन से लिखना है, इन संसाधनों की प्राप्ति जीवमंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त होता है, जैसे मनुष्य, पशुधन, वनस्पति एवं जीव आदि। कोयला एवं पेट्रोल को जैविक स्रोत के रूप में माना जा सकता है क्योंकि ये जीवित रूपों के क्षय से बनते हैं। उसके बाद हमें हेडिंग डालना है अजैव संसाधन, ये काले पेन से हेडिंग डालना है, उसके बाद इसमें लिखना है नीले पेन से कि वे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बनते हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं, जैसे मृदा, धातुएं और चट्टानें। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा उत्तर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2020 की परीक्षा में पूछा गया है।
तो आप लोग इसे ज़रूर याद कर लीजिएगा। तो स्टूडेंट ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आप लोग जो है इन सभी प्रश्नों को जो मैंने बताया है, बहुविकल्पी प्रश्न और अति लघुत्तरीय प्रश्न, इन सभी प्रश्नों को जो है एक कॉपी में लिख लीजिए और उसके उत्तर को भी लिख लीजिए और याद करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि परीक्षा जो है आपका जो है मार्च या अप्रैल में होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.